नमस्कार, संस्कृति आईएएस के यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। आज के आंसर राइटिंग गाइडेंस प्रोग्राम में हमने गवर्नेंस से एक क्वेश्चन को लिया है। पहले प्रश्न को पढ़ लेते हैं। प्रश्न है, नागरिक चार्टर संगठनात्मक पारदर्शिता एवं उत्तरदायित्व का एक आदर्श उपकरण है, परंतु इसकी अपनी परिसीमाएं हैं। परिसीमाओं की पहचान करें और नागरिक चार्टर को अधिक प्रभावी बनाने के लिए उपाय सुझाएं। इस प्रश्न में आप लोग देखेंगे तो इस प्रश्न के दो भाग हैं। पहले भाग में नागरिक चार्टर की परिसीमाओं या लिमिटेशंस के बारे में लिखना है और दूसरे भाग में सिटीजन चार्टर के लिए और अधिक प्रभावी बनाने के लिए कुछ उपाय सुझाने हैं। पहले एक बार संक्षिप्त रूप से समझ लेते हैं कि सिटीजन चार्टर क्या होता है और उसके बाद कुछ और कंटेंट देखेंगे जिसमें सीमाओं के बारे में और सिटीजन चार्टर को और अधिक प्रभावी बनाने के बारे में कुछ तथ्यात्मक जानकारी दी गई है। सिटीजन चार्टर किसी भी संगठन द्वारा जारी किया गया ऐसा दस्तावेज या वक्तव्य होता है जिसमें उस संगठन द्वारा प्रदान की जाने वाली सेवाओं की जानकारी, उस संगठन के ग्राहकों या जो लाभ प्राप्त करता है उनके लिए जो अधिकार दिए गए होते हैं उनकी जानकारी, उनके जो कर्तव्य होते हैं उनकी जानकारी और शिकायत निवारण प्रणाली की जानकारी दी गई होती है। अब समझ लेते हैं कि सिटीजन चार्टर में लिमिटेशंस क्या-क्या हो सकती हैं। ये जो नोट्स मैंने लिए हुए हैं ये संस्कृति आईएएस की गवर्नेंस की बुकलेट से ही लिए गए हैं। इनमें देखेंगे लिमिटेशंस, जो ये ऊपर वाला पैराग्राफ है इसमें इंडिकेटिव लिमिटेशंस लिखी हुई हैं और इस प्रश्न के दूसरे भाग के उत्तर के लिए कि सिटीजन चार्टर को कैसे और अधिक प्रभावी बनाया जाए उसके लिए क्या-क्या उपाय हो सकते हैं, इन उपायों की जानकारी दी गई है। तो पहले पढ़ लेते हैं लिमिटेशंस के बारे में। कानूनी रूप से अप्रभावी, मैं इसको थोड़ा सा और एनलार्ज कर देता हूं जिससे कि पढ़ने में आसानी रहे। कानूनी रूप से अप्रभावी, इन्हें कानूनी रूप से लागू नहीं किया जा सकता है। सिटीजन चार्टर को कानूनी रूप से लागू नहीं किया जा सकता है, ये बात लिखी हुई है, इसलिए ये गैरकानूनी है। दूसरा है घटिया विषय सामग्री और रूपरेखा व चार्टरों में जरूरी जानकारी का अभाव, चार्टर निर्माण के समय नागरिक समाज व संभावित लाभार्थियों से परामर्श का अभाव। अगला लिखा है व्यवहारिकता में कमी, विभिन्न संगठनों को चार्टरों के विजन, लक्ष्य एवं विशेषताओं की स्पष्ट जानकारी का अभाव होता है। अगला पॉइंट है जन जागरण का अभाव या जन जागरूकता का अभाव, लोगों को जानकारी ही नहीं होती है सिटीजन चार्टर के बारे में।
नागरिकों को चार्टरों में उल्लिखित अधिकारों के प्रति जागरूक नहीं किया जाता है। बदलावों का विरोध, विभिन्न संगठनों में नए विचारों को लागू करने का विरोध किया जाता है। गुण दोषों की जांच का अभाव, समय समय पर चार्टर की समीक्षा कर इसे नवीनतम बनाने का अभाव, जन सामान्य की भाषाओं में उपलब्धता का अभाव। अधिकांश संगठनों द्वारा चार्टर का निर्माण स्थानीय भाषाओं में नहीं किया गया है, इससे ग्राहकों को कठिनाइयों का सामना करना पड़ता है। इसे इस बात से भी समझ सकते हैं कि मान लीजिए किसी बैंक में सिटीजन चार्टर निर्धारित किया गया है, लेकिन उसे किसी ऐसी भाषा में निर्धारित किया गया है जिससे कि उसकी किसी अन्य या क्षेत्रीय भाषा में स्थानीय भाषा के जो प्रयोक्ता हैं उनको समझ में ही नहीं आता। मान लेते हैं कि किसी बैंक का सिटीजन चार्टर अंग्रेजी भाषा में तैयार किया गया है और किसी उस बैंक की कोई शाखा हिंदी भाषी क्षेत्र में है और वहाँ के लोग, अधिकांश लोग हिंदी ही बोलते हैं, हिंदी ही समझते हैं, तो ऐसी स्थिति में वहाँ के हिंदी भाषी लोगों को अंग्रेजी में लिखे हुए सिटीजन चार्टर को समझना थोड़ा मुश्किल होगा। ये बात लिखी हुई है। वरिष्ठ नागरिकों और दिव्यांगों सहित अन्य विशेष श्रेणी के लोगों के लिए चार्टरों का विशेष उपबंध नहीं है सिटीजन चार्टर में, ये भी एक समस्या है। इसमें लिखा हुआ है नीचे, सिटीजन चार्टर को प्रभावी बनाने हेतु, सिटीजन चार्टर या नागरिक चार्टर एक ही बात है, नागरिक चार्टर को प्रभावी बनाने हेतु द्वितीय प्रशासनिक सुधार आयोग की सिफारिशें क्या क्या है, इसमें देख लेते हैं। द्वितीय प्रशासनिक सुधार आयोग ने शासन में नीति शास्त्र संबंधी अपनी बारहवीं रिपोर्ट नागरिक केंद्रित प्रशासन में चार्टरों को प्रभावी बनाने का संक्षिप्त उल्लेख किया है, जो निम्नलिखित हैं। तीन चार पॉइंट्स दिए गए हैं, ये लिस्ट कंप्लीट नहीं है, इंडिकेटिव है, लेकिन उत्तर के प्रारूप को समझने के लिए पर्याप्त है। सभी ग्राहकों के लिए एक ही प्रकार के चार्टर उपयुक्त नहीं होते हैं। जैसे यहाँ पर एक जो समस्या में हम लोगों ने पढ़ा था कि वरिष्ठ नागरिकों और दिव्यांगों सहित अन्य विशेष श्रेणी के लोगों के लिए चार्टरों का विशेष उपबंध नहीं है। यही बात यहाँ पर लिखी है कि सभी ग्राहकों के लिए एक ही प्रकार के चार्टर उपयुक्त नहीं होते हैं, इसलिए विशिष्ट वर्गों के लिए विशिष्ट चार्टर निर्धारित किए जाने चाहिए। चार्टर तैयार करते समय नागरिक समाज से व्यापक परामर्श किया जाना चाहिए। चार्टर में उल्लिखित सेवाओं को पूरा करने की वचनबद्धता होनी चाहिए। ग्राहकों से किए गए वादों को पूरा करने के लिए आंतरिक प्रक्रिया एवं संरचना में सुधार किया जाना चाहिए। यहाँ तक ये संक्षिप्त जानकारी दी गई थी। अब इसके बाद हम लोग आंसर को इवेल्युएट करते हैं।
नागरिक चार्टर किसी संगठन के उद्देश्यों, प्रदान की जाने वाली सेवाओं और उनके मानकों के प्रति प्रतिबद्धता दर्शाने वाला आम दस्तावेज है। ये स्पेलिंग गलत है, मानकों लिखा जाना चाहिए, लेकिन परिभाषा सही लिखी है, कम शब्दों में सटीक बात लिखी हुई है। आगे देखते हैं नागरिक चार्टर की सीमाएं क्या-क्या हैं। अपरिवर्तनीय होने के कारण जवाबदेही का अभाव, ठीक बात लिखी है। जटिल भाषा और विषय वस्तु, ये बात भी ठीक है। आपदिक अपडेशन का अभाव, अपडेशन इंग्लिश का वर्ड है, या इसे लिखना चाहिए था कि आवधिक अद्यतीकरण का अभाव, तब ज़्यादा अच्छा होता, और अपडेशन को रोमन स्क्रिप्ट में ब्रैकेट में लिख दिया जाता, लेकिन ये बात सही लिखी है। अगला पेज है, इसमें अगला पॉइंट लिखा हुआ है, नागरिकों में इसके संबंध में सीमित जानकारी व जागरूकता, ये बात भी सही है। अधिकारियों में इसके प्रति उपेक्षा व संवेदनहीनता का दृष्टिकोण, ये बात भी सही है। और सिविल समाज की नगण्य भूमिका, ये बात भी सही है। तो इस बच्चे ने जो सीमाओं में जो बातें लिखी हैं, ये सारी बातें सही लिखी गई हैं। आगे देखते हैं कि सिटीजन चार्टर को अधिक प्रभावी बनाने के लिए इस बच्चे ने क्या-क्या लिखा है। अधिक प्रभावी बनाने के उपाय, इसे यहीं पर लिखना चाहिए था सिटीजन चार्टर को या नागरिक चार्टर को। नागरिक चार्टर को अधिक प्रभावी बनाने के उपाय। द्वितीय एआरसी, एआरसी से अगर बात समझ में नहीं आती है, इसे लिख देना चाहिए कि प्रशासनिक सुधार आयोग, उसके बाद ब्रैकेट में एआरसी लिख देता तो ज़्यादा अच्छा होता। द्वितीय प्रशासनिक सुधार आयोग ने इस संबंध में महत्वपूर्ण सिफारिशें की हैं। पहला है व्यापक भागीदारी। चार्टर के निर्माण में सिविल समाज संगठनों, गैर सरकारी संगठनों की भूमिका को प्रोत्साहित किया जाना चाहिए, ठीक बात है ये। दृढ़ प्रतिबद्धताएं, चार्टर को सरल, सटीक होना चाहिए और मानक यथासंभव मात्रात्मक होने चाहिए। ये बात जो लिखी हुई है यहाँ पर, चार्टर को सरल, सटीक होना चाहिए और मानक यथासंभव मात्रात्मक होना चाहिए, ये दृढ़ प्रतिबद्धताएं से कैसे लिंक है ये मैं नहीं समझ पा रहा हूँ। इस बच्चे को ये हेडिंग नहीं डालनी चाहिए, ये थोड़ा सा कंफ्यूजन है अगली लाइन में, लेकिन ये जो बातें लिखी हैं ये सही लिखी गई हैं। सेकंड आर ए आर सी ने इन सब चीज़ों की रिकमेंडेशन दी है, ये बात सही लिखी गई है। अगला पेज है निवारण तंत्र, शिकायत निवारण तंत्र।
डिफ़ॉल्ट के मामले में निवारण की प्रक्रिया सीधी व स्पष्ट हो। डिफ़ॉल्ट इंग्लिश का वर्ड है, इसे लिखना चाहिए था कि अगर किसी मानक का अनुपालन नहीं हो पा रहा है, जवाबदेही पारदर्शिता सुनिश्चित नहीं की जा रही है या अन्य कोई शिकायत है, तो उस शिकायत के मामले में निवारण की प्रक्रिया सीधी व स्पष्ट होनी चाहिए, ये इसे लिखना चाहिए था। डिफ़ॉल्ट इंग्लिश का वर्ड है, बात ठीक से समझ में नहीं आ रही है। अगला है जिम्मेदारी तय करना। प्रत्येक संगठन में इसके परिणामों के लिए एक विशिष्ट अधिकारी होना चाहिए, ये बात भी सही है। सेवोत्तम मॉडल, सेकंड एआरसी ने ही सेवोत्तम मॉडल की भी चर्चा की और रिकमेंडेशन दी है, ये बात भी सही है। उत्कृष्ट सेवा आपूर्ति सुनिश्चित करने हेतु तो इसे मानक के रूप में देखा जा सकता है, सेवोत्तम मॉडल की बात भी सही है। आवधिक अपडेशन या समय समय पर अद्यतीकरण करना, उसे नवीनतम सूचनाओं से युक्त करना, यथासंभव बाहरी एजेंसी के द्वारा। अपडेशन बाहरी एजेंसी के द्वारा नहीं होगा, अंकेक्षण या ऑडिट बाहरी एजेंसी के द्वारा होता है। जो अपडेशन होता है वह ऑर्गेनाइजेशन द्वारा या संगठन द्वारा ही किया जाता है। ये बच्चा यहाँ पर थोड़ा सा कंफ्यूज हो गया, ये ऑडिट के लिए इसने यहाँ पर ये लाइन लिख दी है, यथासंभव बाहरी एजेंसी के द्वारा। अंकेक्षण कहते हैं हिंदी में और इंग्लिश में ऑडिट कहते हैं। तो ये जो आवधिक अपडेशन वाली बात है ये भी सही है। उसके साथ साथ ये पॉइंट दूसरा हो सकता था कि जो ऑडिट होता है यथासंभव किसी बाहरी एजेंसी द्वारा होना चाहिए। बातें दोनों सही हैं, लेकिन इसे इसके आगे नहीं लिखना चाहिए था। इसके अलावा आगे लिखा है, इनके अलावा विशिष्ट बजट के द्वारा जागरूकता के प्रयास भी होने चाहिए। जागरूकता के प्रयास होने चाहिए विशिष्ट बजट के द्वारा, केवल विशिष्ट बजट के द्वारा ही नहीं बल्कि जागरूकता के प्रयास के लिए बहुत सारे माध्यम होते हैं। तो विशिष्ट बजट केवल लिख देना बात ठीक नहीं है। ये बात सही है कि नागरिक चार्टर के लिए जन जागरूकता का प्रसार होना चाहिए। आगे लिखा है कंक्लूजन में, नागरिक चार्टर न्यूनतम सरकार और अधिकतम शासन तभी सुनिश्चित कर सकता है जब इसकी खामियों पर विशेष कार्य किए जाएं। ये दो तीन लाइनों में बहुत ही संक्षिप्त और सामान्य सी बात लिखी गई है, लेकिन कुल मिला के इस बच्चे ने उत्तर लिखने में प्रयास अच्छा किया है। अब मार्क्स की बात देख लेते हैं कि इसे कितने नंबर दिए जाने चाहिए। एक बात यहाँ पर ध्यान देने वाली है कि इसमें मार्क्स स्पेसिफाई नहीं किए गए थे और यहाँ पर बच्चे ने अपने हाथ से ही 200 शब्द लिख दिए हैं, जबकि UPSC का स्टैंडर्ड है 150 शब्द या 250 शब्द। तो यहाँ पर इसे मान लेते हैं कि 250 शब्दों में लिखना था और इसके लिए 15 नंबर निर्धारित किए गए थे। यही UPSC का स्टैंडर्ड है, मानक यही है। तो हम लोग इसे 15 मार्क्स के क्वेश्चन के रूप में इसका इवैल्यूएशन करेंगे।
नागरिक चार्टर किसी संगठन के उद्देश्यों प्रदान की जाने वाली सेवाओं और उनके मानकों के प्रति प्रतिबद्धता दर्शाने वाला आम दस्तावेज है। ये बात बिल्कुल सटीक लिखी हुई है, इसके लिए मैं एक नंबर पहले ही दे दे रहा हूँ प्रस्तावना या भूमिका के लिए। इसके बाद इस बच्चे ने नागरिक चार्टर की सीमाओं में जिन बातों का रेफरेंस दिया था ये भी सही थी। अगले पेज पर जो बातें लिखी हैं ये भी सही थी, इसके लिए मैं दो नंबर यहाँ पर दूंगा। अधिक प्रभावी बनाने के उपायों में भी जो बातें लिखी थी वे सारी सही थी। एक दो जगह बस थोड़ा आर्टिकुलेशन की प्रॉब्लम थी कि उसने दो पॉइंट्स को अलग-अलग ना लिख के एक में ही लिख दिया था। ये पॉइंट्स सारे सही लिखे हुए थे। ये जो भी इसने पॉइंट्स लिखे थे ये सारे सही लिखे थे, केवल आर्टिकुलेशन की एरर थी। और ऊपर इस बच्चे ने एक दो जगह पर जैसे शिकायत निवारण प्रणाली के बारे में शिकायत ना लिख के डिफ़ॉल्ट के मामले में लिख दिया था, या एक जगह पर जहां नागरिक चार्टर को अधिक प्रभावी बनाने को उपाय जहां पर लिखे जानी चाहिए थी हेडिंग, वहां केवल अधिक प्रभावी बनाने के उपाय लिख दिए। तो छोटी-छोटी आर्टिकुलेशन की एरर है, लेकिन ये बातें इसने सारी सही लिखी गई हैं, तो मैं इसे 2.5 मार्क्स इसको दूंगा। निष्कर्ष जो लिखा गया है सामान्य सा निष्कर्ष है, आधा नंबर निष्कर्ष के लिए। तो इस बच्चे को मिलते हैं तीन, और इधर मैंने इसे दो नंबर दिए थे, पाँच और एक छः। तो इस बच्चे को मिलते हैं पंद्रह में से छः नंबर। और इस बच्चे के द्वारा जो प्रयास किया गया था वह काफ़ी अच्छा था, बस एक दो जगह आर्टिकुलेशन की एरर थी, बाकी जो पॉइंट्स लिखे गए थे एकदम कंक्रीट थे और एक अच्छा उत्तर लिखा गया था। और इसके साथ ही अब हम लोग अगले एपिसोड में मिलेंगे। धन्यवाद, नमस्कार।